बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का VK News में, मैं हूं आपके साथ दीपिका पांडे। यूक्रेन युद्ध के बाद दुनिया एक बार फिर बड़ी तबाही से जूझ रही है। तुर्की में एक के बाद एक आए भूकंप से ये इस्लामिक देश बेहाल है। यू एन का दावा है कि तुर्की और सीरिया में भूकंप से मरने वालों की संख्या बीस हजार से ज्यादा हो सकती है। लेकिन इस मौके पर भारत ने जो किया उसकी अब दुनिया तारीफ कर रही है, खास तौर पर तब जब तुर्की हमारा कम लेकिन pakistan का ज्यादा जिगरी दोस्त है। इतना ही नहीं, तुर्की वो देश है जो pakistan की वकालत करते करते भारत के खिलाफ जहर उगलने का कोई भी मौका नहीं छोड़ता और शायद यही वजह है कि वो pakistan के समर्थन में समय समय पर यू एन में कश्मीर का मुद्दा उठाता रहता है। और तो और कई बार pakistan की शह पर भारत के मुसलमानों को लेकर भी बयानबाजियां करता रहता है। लेकिन फिर भारत ने जब किसी विश्वगुरु की तरह मदद का मोर्चा संभाला तो pakistan को मिर्ची लग गई। लेकिन मिर्ची लगी तो करें क्या, लिहाजा आतंक के इस देश ने अब भारत को धमकी दी है। बता दें कि पी ओ के पहुंचे शहबाज शरीफ ने कहा, भारत न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री पर बुरी नजर नहीं डाल सकता, उसे इस बात का एहसास होना चाहिए हम उसे अपने पैरों तले कुचलने की ताकत रखते हैं। अब ये कोई पहली बार नहीं है जब pakistan की तरफ से न्यूक्लियर हमले की धमकी दी गई। ऐसे कई मौके पर pakistan सरकार के मंत्री ही ऐसी अकड़ दिखा चुके हैं। उसी कड़ी में पी एम शहबाज शरीफ ने भी भारत को धमकी देने का काम किया। उनकी तरफ से जम्मू कश्मीर का भी जिक्र किया गया। उन्होंने जोर देकर कहा कि कूटनीतिक और राजनीतिक तौर पर कश्मीरियों को pakistan अपना समर्थन देता रहेगा। यू एन का भी जिक्र करते हुए पाक पी एम ने कहा कि pakistan ने हमेशा से ही जम्मू कश्मीर को लेकर शांतिपूर्ण समाधान का समर्थन किया है। अब पाक पी एम का ये बयान एक तरीके से भारत को लेकर उनका सियासी यू टर्न है। पिछले कुछ दिनों तक यही पाक पी एम कह रहे थे कि pakistan ने अपनी पिछली गलतियों से सीखा है। जो तीन युद्ध हुए थे उन्होंने pakistan को काफी कुछ सीखने पर मजबूर किया। इस बारे में शहबाज ने कहा था, भारत और pakistan पड़ोसी हैं और दोनों को एक दूसरे के साथ ही रहना है। ये हम पर निर्भर करता है कि हम शांति से रहें, तरक्की करें या फिर एक दूसरे से झगड़ कर अपना समय और संसाधन बर्बाद करें। भारत के साथ हमारे तीन युद्ध हुए और इससे गरीबी और बेरोजगारी ही आई है। हमने अपना सबक सीख लिया है। हम अब शांति से जीना चाहते हैं और अपनी समस्याओं को सुलझाना चाहते हैं। हम गरीबी को खत्म करना चाहते हैं, देश में खुशहाली लाना चाहते हैं, हमारे लोगों को अच्छी शिक्षा, बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं और रोजगार देना चाहते हैं। हम हमारे संसाधनों को बमों और गोला बारूद पर बर्बाद नहीं करना चाहते। यही संदेश है जो मैं पी एम मोदी को देना चाहता हूँ। उस बयान देने के कुछ दिन बाद ही शहबाज शरीफ ने फिर अपना रुख बदल लिया है। जो पहले अपनी गलतियों से सीखने की बात कर रहा था, अब फिर भारत को गीदड़ भपकी दे रहा है, भारत को कुचलने की बात कह रहा है। शहबाज शरीफ को पहले अपने हालात देखने चाहिए, क्योंकि आई सी यू में रहने वाला शख्स अगर जान से मारने की धमकी दे तो अच्छा नहीं लगता। क्यों, सही कहा ना मैंने? कमेंट बॉक्स में अपना जवाब जरूर दें। बाकी बड़ी खबरों के लिए देखते रहें VK News. नमस्कार।
VK News, राष्ट्र के नाम।